क्या आप भी अपने जो दादा परदादा है उनका यानी जो संपत्ति है उसका पुराना खतियान ढूंढ रहे हैं? कैसे निकालेंगे पुराना खतियान जो है, कैसे निकालेंगे ये आपको पता है, क्या करना पड़ेगा इसके लिए आपको कहाँ जो है जाने की जरूरत है। अब है कि पुराना नक्शा जो है, खतियान है, पुराना नक्शा है, कैसे देखना उसको, फिर क्या करना पड़ेगा, क्या प्रक्रिया है। देखें सबका उपाय है, सबके लिए विकल्प है। अब खतियान है उसको निकालना है, उसी से दावा करना है, संपत्ति में हक प्राप्त करना है, कागजात बेहद जरूरी है, नहीं मिल रहा है कागजात, क्या करना पड़ेगा। अब है कि पुराना बहुत लोगों का जमीन का रजिस्ट्री जो है वो भी निकालना है, उनका जो जमीन का रजिस्ट्री है उसका कागज नहीं मिल रहा है, है ना। और ये भी हो सकता है कि आज तक उसका जमीन का यहाँ पर दाखिल खारिज भी नहीं हुआ, इसके लिए भी विकल्प है, क्या करना पड़ेगा, कैसे निकालेंगे। पुराना रजिस्ट्री की बात है तो पुराना नक्शा, पुराना रजिस्ट्री और पुराना से नया खतियान कैसे बना, इसकी जानकारी, ये जानकारी है आपको कि आप, आपका जो पुराना है, पुराना से नया कैसे बना, क्यों बन गया, इसके लिए कहाँ लिखा हुआ ये सारा इसका इंफॉर्मेशन, इसकी जानकारी कहाँ मिलेगी, कैसे पता करेंगे कि पुराना से नया कैसे बना। तो ये सब जानकारी आपको प्राप्त होगा। और साथ में ये एक बड़ी समस्या है, पुश्तैनी जमीन का बंटवारा है ना, और इसमें अगर किसी प्रकार का भेदभाव हुआ है, किसी प्रकार का अगर समस्या उत्पन्न हुआ है, तो इस समस्या का हल भी आपको जो है हम बताएंगे। आखिर इस समस्या से आप कैसे निकलेंगे, क्या करना पड़ेगा इस समस्या से निकलने के लिए। तो जो पुश्तैनी जमीन है, पुश्तैनी जमीन का बंटवारा आपको कैसे करना है, क्या करना है, इस बात को आप जरूर जान लीजिए, समझ लीजिए और इस प्रक्रिया को भी सही तरीके से जान लीजिए। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल, और ये आपके समस्या हैं, यानी ये आपके द्वारा पूछे गए सवाल हैं, आपका समस्या है। अब आपको देखना है कि क्या आपका समस्या है और आपको क्या करना चाहिए। सवाल है ये करें पुराना खतियान 1912-13 का नहीं मिल रहा, अभिलेखागार में बताया जा रहा है कि खतियान रद्दी हो चुका है, दूसरा उपाय क्या है? तो ये तो सवाल है। पहले हम आपको बता देते हैं कि ये जो जमीन का टुकड़ा है, इस जमीन के टुकड़े में का जो है आप पुराना खतियान आपको निकालने के लिए, जमीन का पुराना कागजात निकालने के लिए आप अपना जो पुराना जिला है, है ना, वहां पर जाएंगे और पुराना जिला में जो है जिला अभिलेख, यहाँ पर जिला अभिलेख विभाग जो है, है ना, अभिलेख विभाग है वहां पर जाकर आपको जो है अपनी का, अपने कागजात के लिए यहाँ पर ऑनलाइन जो है या या यहाँ पर ऑफलाइन जो है वो अप्लाई करना होगा, ठीक है। तो अधिकांश राज्यों में आपको वो फॉर्म ऑनलाइन भी लोग भरते हैं और अधिक अभी बहुत सारे राज्यों में ऑफलाइन जो है यहाँ पर भरते हैं। तो ऑफलाइन आप क्या करेंगे, कागजात के लिए अप्लाई करेंगे, वो कागजात फिर आपको कार्यालय से प्राप्त होगा। आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, आपके पास रिसिप्ट है, जो सरकारी कॉस्ट है, गवर्नमेंट कॉस्ट है, वो पैसा भी आप पे कर देंगे और ये कागजात आपको कब तक प्राप्त होगा उसका भी आपको डेट पता चल जाएगा और वो कागजात प्राप्त होगा। लेकिन यहाँ पर है कि ये नहीं कर रहे, खतियान रद्दी हो चुका। अब इनके ये जो समस्या एक बड़ा समस्या है कि कुछ मान लेते हैं लोगों का जो ये एक तरह से है कि ये इनके पास अब खतियान नहीं है। अब ये खतियान कैसे निकालेंगे जिनका खतियान जो है रद्दी हो चुका है। तो देखें, हम आपको एक डिटेल यहाँ पर तरीका बताएंगे कि ऐसे लोग अपना हक कैसे प्राप्त करेंगे। अगर आपका खतियान, एक तो पहला प्रयास आपको करना चाहिए, खतियान नहीं है तो आप अपना जो एक तरह से पुराना, अगर पुराना जो म्यूटेशन है उसका एक नकल भी जरूर निकाल लें। और लेकिन अब है सवाल है, ये बड़ा सवाल है कि आखिर जिनके पास ये खतियान जिनका नहीं मिल रहा है, पुराना खतियान उनका नहीं मिल रहा है, वो अपना हक कैसे प्राप्त करेंगे, उनको क्या करना पड़ेगा। सवाल है सर, मेरे जमीन का नक्शे में जो है ना यहाँ पर ठीक है और नया वाले में दूसरों के नाम पर जो है कट गया है, क्या करना पड़ेगा। देखें, मैं आपको बता दूं, सबसे पहले जो जमीन है, सबसे पहली बात कि जमीन का जो यहाँ पर है, ठीक है, पुराना जो नक्शा है, है ना, वो क्या है यहाँ पर ठीक है, पुराना नक्शा ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा कि नया नक्शा जो है, यहाँ पर नया नक्शा वो एक तरह से दूसरों के नाम में कट गया। जैसे क्या होता है कि अगर किसी का भी पुराना नक्शा में ठीक है, नया में त्रुटि है, तो नया नक्शा में जो है सुधार संभव है, सुधार होगा। पुराना नक्शा जो है उसमें सुधार नहीं होगा, इसलिए कि पुराना जो नक्शा है उसी से, इसी से, इसी को आधार मा-, मानते हुए नया जो यहाँ पर नक्शा है वो बनाया गया। यानी पुराना जो नक्शा है उसी को आधार माना गया और उसी आधार पर जो है नया नक्शा बनाया गया। सवाल है, ये कह रहे हैं कि हेलो सर, टाइटल सूट के लिए मेरे पास जो है 35 साल पुराना खतियान है, ठीक है, किसके लिए है ये? ये है यहाँ पर टाइटल सूट के लिए, लेकिन पर जिसने मेरे जमीन पर कब्जा करके रजिस्ट्री करा रखा उसका पेपर मेरे पास नहीं है। एडवोकेट बोल रहा है कि पहले उसका सारा पुराना नया पेपर हमको निकलवाना पड़ेगा, उसके बाद टाइटल सूट कर सकते। देखें, सबसे पहले यहाँ पर 35 साल अगर आपके पास जो है पुराना यहाँ पर खतियान है और पर जिसने आपके जमीन को कब्जा किया है, रजिस्ट्री करा रखा है, तो उसका रजिस्ट्री का जो है ना, सबसे पहले रजिस्ट्री का, उसके रजिस्ट्री का नकल आप निकाल कर देखें। नकल की हो सकता है कि आपके पूर्वज जमीन बेचे होंगे, है ना, निकाल कर आपको जो है देखना है क्या है, वो फर्जी है, सबसे पहले फर्जी है या सही है, पूर्वज का सिग्नेचर है, बहुत तरह की बातें हैं और सारा देखने के बाद ही आप कोई प्रक्रिया में जाना सही है। तो इसलिए सबसे पहले उसका सारा कागजात आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। ठीक है, आपके पास पुराना है, वो जमीन उसमें मौजूद है, आप खुद निकालने का प्रयास कर लें, ये सारा जानकारी खुद पहले प्राप्त कर लें कि आखिर वो क्या कागजात है, जो व्यक्ति आपकी जमीन पर कब्जा किए हुए है उसके पास क्या है, उससे भी जाकर बात कर सकते हैं, उससे भी कागजात मांग सकते हैं। नहीं देता है, हो सकता है कि मन में उसका अगर किसी प्रकार का कोई भी वो जालसाजी किया होगा, हो सकता है कागजात देने से इनकार करेगा। अगर वो अपने जगह पर सही है तो उसको कागजात देने में क्या हर्ज है, वो अपनी सबूत दिखाने में क्या हर्ज है। तो आप उस व्यक्ति से भी जाकर बात कर सकते हैं और उससे कागजात की मांग कर सकते हैं। नहीं, नहीं देता है तो इसका मतलब, मतलब है कि कुछ ना कुछ गलत किया होगा, तब आप उसका क्या करें, नकल निकाल लें और फिर उस नकल के आधार पर उसके ऊपर केस फाइल करें। अगला सवाल है, सर जी हमारे बाबा के नाम से नया खतियान है और उसके बाद जो वह पार्टी वहां एक तरह से नहीं रहता है, वह देश विदेश चला गया और वह पार्टी जो है ने आकर हमको टाइटल सूट एक तरह से कर दिया है, ठीक है, बोल कोर्ट दरभंगा बिहार में। अब यहाँ पर अब हमारे पास तो कागज नहीं है सर, कागज जो है सिर्फ एक और खतियान है बाबा के नाम से। तो अब यहाँ पर जो है केस कर दिया तो क्या करना पड़ेगा? देखें होता क्या एक्चुअल में, आपके पास जो नया से नया खतियान है तो सबसे पहले नया खतियान, खतियान जो है अगर आपके पास है तो ये नया खतियान कैसे बना, ये आप अपने आसपास के लोग हो गए, आपके कोई पूर्वज अगर हैं वो जीवित हैं, उनसे बात कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि आखिर ये नया खतियान मेरे नाम से कैसे बना। उसके बाद इस नया खतियान का पुराना जमीन का टुकड़ा कौन कौन सा है, ठीक है, जमीन का जो टुकड़ा पुराना है इस नया खतियान से पहले का, इसके लिए अगर आपको कोई मदद नहीं कर रहा है तो आप किसी अमीन का मदद ले सकते हैं। कहने का मतलब है कि आप जो है ऐसे व्यक्ति का मदद ले सकते हैं जिनको जमीन के नक्शे को मापना आता हो, और वो आपका पुराना नक्शा जो है नया नक्शा को वेरीफाई करके देखेंगे कि पुराना कौन-कौन सा प्लॉट इस आपका जो नया खतियान में अभी जमीन का टुकड़ा मौजूद है उसका पुराना टुकड़ा का नंबर क्या था, कौन सा जमीन था, अब वो आ, उसके क्या डिटेल है, उसके उसका जो कागजात है वो किसके नाम पर है और आपके नाम वो कागजात कैसे ट्रांसफर हुआ, तो ये आपको पता करना पड़ेगा। यानी आप जो है राजस्व का जाकर जो भी रजिस्टर पुराना रजिस्टर है उसमें भी वहाँ के जो कर्मचारी हैं उससे बात करके आप उसका देख सकते हैं कि क्या कभी भी पुराने जो प्लॉट हैं उससे उससे किसी का म्यूटेशन कायम हुआ है, उससे किसी का दाखिल खारिज हुआ है। अगर उस वो दाखिल खारिज कोई कागजात के आधार पर पुराने समय में हुआ होगा तो हो सकता है उसी के आधार पर फिर नया खतियान उनके नाम से बना हुआ है। तो पुराना खतियान देखें आपके नाम नहीं है और एक तरह से नया लेकिन है, कब्जा भी बरकरार है, और ये सारा जानकारी आपको जुटाना पड़ेगा। हाँ, ये अगर किस कोई गलत तरीके से आपके नाम पर अगर नया खतियान बन गया होगा तब तो फिर वो दावा करेगा, वो हो सकता है केस जीत भी सकता है। तो ये आप सारा तथ्य आपको ढूंढना तो पड़ेगा। सवाल है कि यदि पुराना नक्शा ही अगर छोटा है तो क्या नया नक्शा में सुधार होगा? नहीं। देखें, पुराना जो है अगर यहाँ पर छोटा है, छोटा है तो नया सुधार के बाद जो है, सुधार के बाद बाद यहाँ पर छोटा हो जाएगा, ठीक है। मतलब अगर पुराना छोटा है, नया में अगर आप सुधार का दावा करेंगे और नया का अगर सुधार होता है तो नया भी छोटा हो जाएगा। यानी ये अगर आप सोच रहे हैं कि नया एक तरह से बड़ा है, तो इसलिए कि आप जो प्रूफ दे रहे हैं पुराना को नहीं बदल सकते हैं आप, ठीक है। पुराना से पुराना को आधार मानते हुए आप नए कागजात में परिवर्तन कर सकते हैं, पुराने कागजात में आप जो परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। सवाल है, मेरे पिताजी दो भाई थे, एक पुश्तैनी जमीन को मेरे चचेरे भाई ने अपने नाम जमाबंदी करवा लिया, इसकी जानकारी चार पांच वर्ष बाद अब मुझे हुई। आधी जमीन मेरी है, मुझे जमीन अपने नाम कराने के लिए क्या करना होगा? ठीक है, तो अभी जो यहाँ पर देखें सबसे पहले कि अगर यहाँ पर जो पिताजी हैं, ठीक है, पिताजी क्या थे, दो भाई थे, दो भाई यहाँ पर थे। अब यहाँ पर उनका जो एक तरह से पुश्तैनी जमीन की अगर बात करेंगे, ठीक है, पुश्तैनी जमीन जो है चचेरे भाई के नाम अगर जमाबंदी करवा लिया है तो ये हक ज्यादा दिन तक नहीं रख सकता। आपका, आप चार पांच वर्ष बाद आपको पता चल गया, दस वर्ष बाद भी पता चलता या बीस वर्ष बाद भी अगर ये पता चलता कि कोई भी हिस्सेदार जो है एक दूसरे हिस्सेदार की संपत्ति को धोखे से अपने नाम पर करा लिया है, वो संपत्ति वो अपने पास नहीं रख पाएगा। बेच भी देगा तो भी वो संपत्ति उसको वापस भरना पड़ेगा। तो इसीलिए आधी जमीन अगर आपकी है तो जमीन अपने आप देखें, अब यही विकल्प है ना, इस तरह का जो कंडीशन है आपके साथ धोखा कर रहा है, तमाम आरोप के साथ जो है आप यहां पर सिविल कोर्ट जा सकते हैं। देखें, आप चाहें तो जमाबंदी रद्द के लिए जो है जिला कलेक्टर के पास एडीएम कोर्ट में भी जा सकते हैं, लेकिन अब आपका जो है उसके साथ साथ अगर जमीन का जमाबंदी के साथ साथ कब्जा भी कर लिया है तो आप डायरेक्ट अब सिविल कोर्ट जाइए। यानी आपको अपना जमीन कब्जे कब्जा भी वापस भी चाहिए और साथ में कागजात जो है वो भी दुरुस्त होना चाहिए। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।